प्रदान मंत्रे नरिंद्र मोदी ने शानिवार को अमेरिका में कौड़ शिखर सम्मेलन के शिर्वात में चीन पर निशाना साधा पिये मोदी ने कहा कि कौड एक्टिव रहने के लिए बना है और ये किसी के खिलाफ नहीं है बिना नाम लिए चीन पर हमला बोलते हूँ उन्होंने कहा कौड के नेता नियम आधारित अंतराश्ट्र व्यवस्था और संप्रभुता के सम्मान में खड़े हैं पिये मोदी ने ये भी कहा कि दुनिया में संघर्ष चल रहा है और कौड हर संघर्ष का शांति पूर्ण समाधान चाहता है उन्होंने कहा कौड का साज़ा लोगतांतरक मूलियों के आधार पर मिलकर काम करना पूरी मानवता के लिए महत्व पूर्ण है हम किसी के खलाफ नहीं है हम सभी नियम आधारित अंतराश्ट्र विवस्था संप्रभुता और शेत्रिय खंडिता के सम्मान और सभी मुद्दो के शांति पूर्ण समाधान का समर्थन करते हैं उन्होंने आगे कहा स्वतंत्र खुला समावेशी और समर्थ हिंद महा प्रशान्त हमारी साज़ा प्राथमिक्ता और साज़ा प्रतिबधता है हमने मिलकर स्वास्त सुरक्षा उभरती टेक्नोलिजी और शमता निर्मान जैसे क्षित्रों में कई सकारात्मक और समावेशी पहल की है उन्होंने आगे ये भी कहा हमारा संदेश साफ है क्वार्ड सहायता करने, साजितारी करने और पूरक बनने के लिए है मैं एक बार फिर राष्ट्रोपती बाइडन और मेरे सभी सायोगियों को बढ़ाई देता हूँ हमें दोवाजार पच्छेस में भारत में क्वार्ड लीडर्स समिट आयुजित करने में खुशी होगी इस साल कौड नेताओं का शेखर सम्मेलन पहले भारत में होने वाला था लेकिन अमेरिकी राष्ट्रपती बाइडन इस कारिक्टरों को अपने ग्रेन अगर में आजवित करने के एक चुप थे वाइडन के लिए ये शेखर सम्मेलन किसी विदाई की तरह होगा क्योंकि उनके राष्ट्रपती पद का कारिकाल जो है वो नवेंबर में खत्म हो रहा है हिंद महासागर में भारत की नवी लगातार एक्टिव है हूतिव द्रोयों से जहाजों की सुरक्षा से लेकर हाईजक जहाजों को डाकूं से चुडा कर भारत ने अपनी ताकत दिखाई है कौर्ड नेताओं ने हिंद महासागर शेतर में भारत की भूमिका की सराहना की है शनिवार को कौर्ड देशों ने का है कि पीए मोदी के नेतरित में शेतर में भारत के नेतरित से बहुत कुछ सीखना बाखी है तीनों नेताओं ने हिंद महासागर में भारत की भूमिका को मजबूत करने के लिए पीएम मोदी की तारीफ की पूरे इतिहास की बात करें तो इस समय भारत की अमेरिका के साथ साज़दारी पहले की तुलना में बहुत जादा मजबूत गतिशील और घनिश्ट हुई हैं पैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें